Present Perfect Continuous Tense का Narration पढ़ने के पहले सबसे पहले आप एक बात जान ले, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो आप हैज बीन, have been को Indirect स्पीच में हैड बीन में चेंज करेंगे। अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में हो या फ्यूचर टेंस में हो तो आपको हैज बीन, have been को हैड बीन में चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर से सुन ले, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हो तो आप हैज बीन, have been को हैड बीन में चेंज करेंगे। और रही बात यहाँ पर V one plus I N G की, V one plus I N G को V one plus I N G में ही चेंज करेंगे। आप लोग का ये कंप्लेन आया, कभी-कभी ऐसा होता है कि एक ही क्वेश्चन को कई एक तरीके से पूछा जाता है, तो आज हम आपकी शिकायत को दूर कर देते हैं। जैसे कि हम आपके सामने क्वेश्चंस लिख रखे हैं, थोड़ा सा गौर करेंगे यहाँ पर। She said to, she said to Rajiv, और ये जो सेकेंड क्वेश्चन है इसमें सी सेड है और डायरेक्ट ये राजीव है। और ये जो थर्ड क्वेश्चन है, you have been playing for an hour, इस क्वेश्चन में यानी थर्ड नंबर क्वेश्चन में ऑब्जेक्ट उठा करके डायरेक्ट यहाँ पर डाल दिया गया है। और आपका जो चौथा नंबर क्वेश्चन है उसमें राजीव को यानी ऑब्जेक्ट उठा करके सबसे लास्ट में डाल दिया गया है। यानी आपके फर्स्ट क्वेश्चन में आपका भी सी से लेकर के राजीव तक है, दोनों क्वेश्चन में थोड़ा सा गौर करेंगे। आपके फर्स्ट क्वेश्चन में यानी राजीव जो ऑब्जेक्ट है ये राजीव के पहले टू है, लेकिन ये जो आपका सेकेंड क्वेश्चन है, सेकेंड क्वेश्चन से टू गायब है, यानी इसमें प्रेपोजिशन का प्रयोग नहीं किया गया है, डायरेक्ट ये लिख दिया गया सी सेड राजीव, यानी टू राजीव नहीं सिर्फ राजीव। रही बात यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन की, तो थर्ड क्वेश्चन में आरएस को पहले कर दिया गया है। थर्ड क्वेश्चन में आपका आरएस यू से शुरू है और ये आवर में आकर के खत्म है, ये आपको सी सेड यहाँ पर डाल दिया गया। और ये जो राजीव है यानी ये जो आपका ऑब्जेक्ट है, ये जो आरबी का ऑब्जेक्ट है इसको यहाँ पर डाल दिया गया। ये तीन तरीके, चौथा तरीका ये है, इसमें भी आपको मतलब आरएस को पहले डाल दिया गया है और आरबी को डायरेक्ट आपको लास्ट में डाल दिया गया है, सी सेड टू राजीव। हम आपसे कहना यही चाहते हैं कि ऑब्जेक्ट को कहीं भी डाला जाए, आरएस को कहीं भी लिखा जाए, आरबी को कहीं भी लिखा जाए, लेकिन मेरा फार्मूला जो कहता है हमको उसी के हिसाब से चलना है, उसी के अनुसार अपने क्वेश्चन को डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में चेंज करना है। और जो यहाँ पर फोर क्वेश्चंस है, यानी चारों क्वेश्चन का जवाब एक ही होगा। गौर करते हैं यहाँ पर, जब आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में ले चलेंगे तो सबसे पहले एक नंबर में क्या डालना है, आरवी डालना है।
तो आपके फर्स्ट क्वेश्चन में आपका आर भी सी से शुरू है, राजीव में आकर के खत्म, यानी एक दो तीन चार, ये चार वर्ड का ये आपका आरवी है। तो सबसे पहले हम आरवी का काम खत्म करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम सी का सी लिखेंगे और सेड टू के बदले हम ए, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टोल्ड लिखेंगे। उसके बाद ये हम Rajiv R A J double E V, ये आर भी खत्म। अगर मान लिया जाए कि सेकंड वाला जो मेरा क्वेश्चन है इसको भी अगर हम बनाते हैं तो सी का यहाँ पर हम सी लिखेंगे। यहाँ पर राजीव के पहले क्या ये टू छुपा हुआ है, तो यहाँ पर या इसको भी क्या काम करेंगे, ऑब्जेक्ट होने के कारण हम टोल्ड में चेंज कर देंगे। अब हम थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो सी है ये सेड है और ये जो राजीव है यहाँ पर हम सी का सी लिखेंगे और यहाँ पर क्या काम करेंगे, हम ऑब्जेक्ट होने के कारण हम सेड को टोल्ड में चेंज करेंगे और यहाँ से राजीव को उठा करके यहाँ पर हम डाल देंगे। अगर हम चौथे नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो इसमें हम सी को क्या काम करेंगे, इस क्वेश्चन में तो मेरा आर भी लास्ट में है और आर एस मेरा क्या है, ये पहले है। थोड़ा सा गौर करेंगे आप, आप गौर कीजिए कि फर्स्ट क्वेश्चन में आर भी पहले है और सेकंड चौथे नंबर क्वेश्चन में आपका आर भी क्या है, लास्ट में है। तो मैं आपको पहले बता चुका हूं कि आर भी लास्ट में रहे चाहे पहले रहे, अगर इस अगर मान लीजिए कि मेरे एग्जाम में अगर यही क्वेश्चन अगर आ जाता है तो इसको अब यहाँ से उठाएंगे, डायरेक्ट यहाँ पर पहले लेकर के चले आएंगे। तो यहाँ पर सी का सी लिख दिए, सेट टू का हम क्या लिखेंगे, टोल्ड लिखेंगे, राजीव का यहाँ पर क्या लिखेंगे, राजीव लिखेंगे। तो चार तरीका से ये क्वेश्चन को पूछा गया है, तो इसमें से कोई भी तरीका अगर पूछा जाए तो जहां तक मेरा ख्याल है कि आप सावधानी बरतेंगे और जिस तरह मैं आपको बता रहा हूं उस तरह से आप क्या काम करेंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अब ये आरवी खत्म, आरवी के बाद दो नंबर में क्या डालना है, ये दाइट डालना है। चलिए आप यहां पर दाइट को डाल लीजिए। दाइट डालने के बाद अब बचा ये आरएस। मेरे क्वेश्चन में मेरा आरएस यू से शुरू, यानी एक दो तीन चार पांच छह ये सात, यानी इसमें सेवन वर्ड्स हैं, यानी आपके आरएस में सेवन वर्ड्स है, यानी आपका आरएस यू से शुरू है और ये आवर में खत्म है। मैं आपको पहले कितनी मर्तबा मैं आपको बता चुका हूं कि अगर सात वर्ड के पहले भी कॉमा हो, देख रहे हैं ना कॉमा है, सात वर्ड के बाद भी कॉमा हो, पांच वर्ड के पहले भी कॉमा हो, पांच वर्ड के बाद भी अगर कॉमा हो, तो पांचों वर्ड को या सातों वर्ड को बेटा हम क्या बोलेंगे, आरएस बोलेंगे, मगर शर्त यह कि कॉमा दोनों तरफ से होना चाहिए। अब रही बात यहां पर यू की, तो यू आपका क्या है, second person. Second person RV के ऑब्जेक्ट अनुसार चेंज होगा। तो आरवी का ऑब्जेक्ट क्या है ये, राजीव। तो राजीव के बदले क्या लिखेंगे, यहां पर हम ही लिखेंगे। अगर मान लीजिए इस फार्मूला से चेंज करेंगे तो इसमें राजीव यहाँ पर है तो यहाँ पे ही लिखेंगे। अगर मान ली जाए कि इसके अनुसार अगर हम चेंज करेंगे तो यहाँ पर मेरा ये जो यू है यहाँ पर ये देख रहे हैं ना, ये वाला यू, यानी डायरेक्ट यहाँ करके क्या काम करेगा, राजीव में आकर के मिल मिल जाएगा। अगर मान लीजिए कि मुझे इस फार्मूला को अगर इस क्वेश्चन को अगर सिद्ध करना है तो ये वाला फिर यू क्या काम करेगा, ये वाले राजीव में आकर के मिल जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि आपका ऑब्जेक्ट या तो इस जगह डाल के दिया जाए या टू को हटा करके दिया जाए या आपके ऑब्जेक्ट को यहाँ पर डाल करके दिया जाए या आपके ऑब्जेक्ट को डायरेक्ट लास्ट में डाल करके दिया जाए, तो इसमें टेंशन लेने की बात नहीं है। ये बनाना बहुत ही आसान है। तो हम चारों तरीका हम आपको बता दिए, तो एग्जाम में जैसे पूछा आप वैसे बना लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। तो you second person RV के ऑब्जेक्ट अनुसार तो राजीव का क्या लिखेंगे हम, राजीव के बदले ही लिखेंगे। अब यहाँ पर have been लिखना है। हाँ, थोड़ा सा यहाँ पर एक सावधानी ये बरतना है। हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि आप यहाँ पर ही के बाद कौन सा काम करने वाले हैं, तो आपका जवाब ये आ रहा है कि सर यहाँ पर हैड बीन आएगा। लेकिन सबसे पहले आप मुझे ये सेटिस्फाई करा दे कि आप जो हैड बीन ला रहे हो वो कहाँ से ला रहे हैं। तो हम आपको बता देते हैं, चलिए आप नहीं बता पा रहे हैं भाई, तो आपको ये बताना ये चाहते हैं कि जिस तरह ये यू का अपना have been होता है, जिस तरह ये यू का अपना क्या होता है, have been होता है, उसी तरह ये ही का अपना क्या होता है, ये हैज बीन होता है। और ही के साथ जो हैज बीन छुपा हुआ है, ये वाला हैज बीन क्या होगा बेटा, ये आपको हैड बीन में चला आएगा। लेकिन फिर मैं आपको एक बात और पहले लिख लेने दीजिए, और उसके बाद क्या काम करेंगे, यहाँ पर ही के साथ जो हैज बीन वो हैड बीन में चला आएगा। फिर आप यहाँ पर ए, प्लेइंग का प्लेइंग लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप फोर का फोर लिखेंगे और एन का एन लिखेंगे और ये आवर का आवर लिखेंगे। हाँ, तो मैं एक आपको एक बात ही बता रहा था, जो मैं ब्रैकेट में हैज बीन लिखा हूँ, आपको एग्जाम में ब्रैकेट में हैज बीन लिखना कोई जरूरी नहीं है। ये आपके समझाने के लिए ऐसा किया गया है ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि मेरे क्वेश्चन में यानी यू के बाद जो have been है वो चेंज हो रहा है या ही के साथ जो हैज बीन है वो चेंज हो रहा है। तो इसका सही जवाब ये होगा कि ही के साथ जो हैज बीन छुपा हुआ है ये वाला हैज बीन क्या काम होगा बेटा, ये हैड बीन में चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन क्या है, ये बनाना चलिए आसान हो गया। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है, she said to the doctor I have been using glasses for several years. जब आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करेंगे तो सबसे पहले एक नंबर में आरवी लगाना है। आपका आरवी सी से लेकर के डॉक्टर तक है, तो सबसे पहले आप यहाँ पर सी का सी लिखेंगे, से टू का टोल्ड लिखेंगे और यहाँ पर दी लिखेंगे। दी लिखने के बाद डॉक्टर। लेकिन मैं आपको ये बात बता देना चाहता हूँ कि आप सेट के बाद टू का प्रयोग करेंगे, लेकिन टोल्ड के बाद टू का प्रयोग करना सरासर गलत है। तो she told the doctor, RV खत्म। आरवी के बाद दो नंबर में आप यहाँ पर दाइट लिखेंगे। दाइट लिखने के बाद ये आरवी खत्म, दो में दाइट खत्म।
अब मेरा क्वेश्चन आई से लेकर के ईयर्स तक बच गया। अब ये जो जहां तक बात यहां पर आई की है, आई क्या ये first person, first person RV के सब्जेक्ट अनुसार, आरवी का सब्जेक्ट कौन है बेटा, ये सी है, तो आई को आप यहां पर क्या लिखेंगे भाई, ये सी लिखेंगे। और यहां पर सी के साथ जो हैज बीन छुपा हुआ है वो हैज बीन आप यहां पर हैड बीन में चेंज कर लेंगे। उसके बाद यहां पर आप यूजिंग का यूजिंग लिखेंगे और यहां पर आप गौर करेंगे कि V one plus I N G को V one plus I N G में ही चेंज करना है। और यहाँ पर मैं आपको पहले लिख चुका हूं कि हैज बीन हो चाहे have been हो, आप इसको क्या काम करेंगे कि हैड बीन में चेंज करेंगे। तो यूजिंग तक तो मेरा काम खत्म हो गया। रही बात यहाँ पर ग्लासेज की, तो आप यहाँ पर ग्लासेज लिखेंगे, G L A double S S glasses. Four लिखने के बाद several S E V E R A L several लिखने के बाद आप यहाँ पर ये ईयर्स लिखेंगे। जहां तक बात है क्वेश्चन नंबर थर्ड की, तो they said the farmer has been ploughing the field for two hours. जब आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में जब चेंज करेंगे तो बस वही करना है कि सबसे पहले आरबी डालना है। आप यहां पर दे का दे लिखेंगे, सेट का सेट लिखेंगे, आरबी खत्म। आरबी खत्म होने के बाद दो नंबर में डाइट डालना है। डाइट डालने के बाद अब आप आरएस का काम करेंगे तो आपका आरएस दी फार्मर से लेकर के टू आवर्स तक है। तो यहां पर करना क्या है कि यहां पर हम दी का दी ही लिखेंगे और ये फार्मर का फार्मर ही लिखेंगे, क्योंकि फार्मर थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन को कभी भी चेंज नहीं किया जाता है। तो यहाँ पर फार्मर का फार्मर ही लिखेंगे। रही बात यहाँ पर हैजबिन की, तो आप यहाँ पर गौर कर रहे हैं कि हैजबिन हो चाहे हैवबिन हो, आप इसको हैडबिन में चेंज करेंगे। तो आप यहाँ पर हैजबिन को हैडबिन में चेंज कर लीजिए। और फिर ये रही बात यहाँ पर V one plus I N G की, तो V one plus I N G को किसी वर्ब में चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। अब यहाँ पर दी लिखेंगे, दी लिखने के बाद आप यहाँ पर ये फील्ड लिख लीजिए, फील्ड के बाद फोर लिखेंगे, फोर के बाद आप ये टू लिख लीजिए, टू लिखने के बाद आप यहाँ पर ये आवर्स लिखेंगे। तो बड़ी आसानी से आप क्या काम करें। हाँ, कभी-कभी एक चीज़ ये देखा जाता है कि आपका माइंड कभी-कभी ये नहीं काम करता है कि हम कहाँ से बनाना शुरू करें कि सही हो जाएगा, कहाँ से बनाना शुरू करेंगे गलत हो जाएगा। तो मैं आपको ये बार-बार ये याद दिला देना चाहता हूँ कि Narration बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको आरबी पहचानने आना चाहिए, आरएस पहचानने आना चाहिए, उसके बाद आपको पर्सन का नॉलेज होना चाहिए। और मैं आपको फिर ये याद दिला देना चाहता हूँ अगर आपका Narration अगर कमजोर है तो मेरे Narration का जो फर्स्ट पार्ट है, सेकेंड पार्ट है, थर्ड पार्ट है और ये फोर्थ पार्ट है, कम से कम वहां तक आप देखने की कोशिश करें। अगर उस इतना देखने के बाद अगर बीच से भी अगर किसी पार्ट को अगर देखते हैं तो जहां तक मेरा ख्याल है कि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलिए आगे देख लेते हैं। इसमें मैं आर भी लास्ट में लिखा हूं, सी सेड टू मी, और ये you have been at home for two days, इसमें आर एस को मैं पहले लिख दिया हूं। आप जितना टाइप का क्वेश्चन बनाएंगे उतना ही माइंड आपका एक्टिव होगा। बार बार मतलब एक ही टाइप को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है, तो हम चाह रहे हैं कि आपको थोड़ा सा पैटर्न को चेंज करके दिया जाए ताकि आपको जैसा एग्जाम में आए वैसा बना ले। तो जब आप इसको डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में जब चेंज करेंगे तो सबसे पहले आरबी का काम खत्म करना है। तो रही बात यहाँ पर you have been at home for two days, ये तो आपका आरएस है। प्रूफ यही है कि यहाँ पर यू के पहले भी कॉमा और ये जो डेज है इसके बाद भी कॉमा, यानी ये मतलब दोनों तरफ से ये कॉमा से बंद है, जो दोनों तरफ से कॉमा से बंद होता हुआ उसे तो आरएस कहा जाता है। और ये सी सेड टू मी ये आपका क्या है, ये आरबी है। तो जब हम इसको डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में जब ले चलेंगे तो आप एक काम करेंगे, इसको यहां से उठाएंगे और उठाने के बाद डायरेक्ट आप यहां पर सेंटेंस के पहले लेकर के चले आएंगे। तो सबसे पहले हम सी का सी लिखेंगे, ये सी का काम खत्म, और ये जो सेड टू है इसको वहां से उठा करके डायरेक्ट यहाँ पर हम टोल्ड लिखेंगे और टोल्ड के बाद हम क्या लिखेंगे, हम मी लिखेंगे। तो पता ये चला कि मेरा आरबी यहाँ से उठ करके डायरेक्ट यहाँ पर आ गया, क्योंकि मेरा फार्मूला ये करा है कि सबसे पहले आरबी का काम खत्म करना है। अब दो नंबर में दाइट डालना है, तो आप यहाँ पर दाइट को डाल लीजिए। दाइट को डालने के बाद फिर आर एस लिखना है। तो अब यहाँ पर ये जो मेरा यू है, ये यू क्या है बेटा, है ये सेकेंड पर्सन, और ये जो मेरा सेकेंड पर्सन है, सेकेंड पर्सन किसके अनुसार चेंज होगा, ये आरबी के ऑब्जेक्ट अनुसार। चलिए मैं ऑब्जेक्ट अब इसको हम डाल दिए, अब ये मेरा क्या है, ये ऑब्जेक्ट है। तो ये यू उठ करके डायरेक्ट यहाँ पर मी में आएगा। अब मुझे ये पता करना है कि मी का सब्जेक्ट क्या होता है। तो मैं आपको पिछली मर्तबा कितना वीडियो में मैं आपको समझा चुका हूं कि मी का सब्जेक्ट बेटा आप यहाँ पर आई लिखेंगे, और उसके बाद करना क्या है कि यहाँ पर यू के बाद जो have been है, इस have been को क्या काम करेंगे हम, हैड बीन में चेंज करेंगे। चेंज करने के बाद आप यहाँ पर एट का एट लिखेंगे, होम का होम लिखेंगे, और उसके बाद यहाँ पर आप फोर का फोर लिखेंगे और ये टू लिखेंगे। टू लिखने के बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, ये डेज लिखेंगे। ये जो सबसे नीचे वाला क्वेश्चन है, I Have been playing for a week said Mohan. इसमें भी थोड़ा सा हम चेंज कर दिए हैं कि इस क्वेश्चन में भी हम आरबी को उठा करके डायरेक्ट लास्ट में डाल दिए हैं। सेड मोहन ये आपका आरबी है और एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये जो सात वर्ड्स हैं यानी सेवन वर्ड्स है, ये आपके आर एस है। इसको भी जब आप क्या काम करेंगे, डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में जब ले चलेंगे तो सबसे पहले करना क्या है कि आरबी का यूज करना है। तो इसमें थोड़ा सा ये पलट दिया गया है कि सेठ पहले मोहन बाद है, लेकिन जब आप इसको बनाना शुरू करेंगे तो मोहन पहले आ जाएगा और सेठ लास्ट में चला जाएगा। तो सेठ मोहन के बदले यहाँ पर हम मोहन, मोहन लिखने के बाद आप यहाँ पर सेठ लिखेंगे S A I D. R B खत्म, दो नंबर में क्या डालना है डायरेक्ट फिर से देख लेते हैं। एक में आरबी लगाना है, यहाँ से हमें आरबी को उठाया, ये मेरा बेटा क्या है, ये आरबी है, ये हम यहाँ से आरबी को उठाए, डायरेक्ट उठा करके पहले लेकर के आए। दो नंबर में क्या डालना है तो डायट ये डालना है। डायट डालने के बाद करना है क्या कि आर एस, मेरा आर एस आई से शुरू अ वीक में जाकर के खत्म। तो जहां तक बात यहाँ पर आई की तो आई क्या ये first person, first person RB का सब्जेक्ट अनुसार चेंज होगा। तो आरबी का सब्जेक्ट क्या है बेटा, ये मोहन है, तो मोहन के बदले क्या लिखेंगे यहाँ पर आप यही लिखेंगे। और उसके बाद यहाँ पर जिस तरह आई का अपना have been है उसी तरह यहाँ पर एक चीज देख लेते हैं कि ही का अपना क्या होता है बेटा, हैज बीन, और ये ही के साथ जो हैज बीन छुपा हुआ है वो हैड बीन में चला आएगा। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, प्लेइंग। प्लेइंग लिखने के बाद फोर, फोर के बाद आ, आ लिखने के बाद वीक। तो जहां तक मेरा ख्याल है कि आपका आर एस सेंटेंस के पहले रहे चाहे लास्ट में रहे, या आर भी पहले रहे चाहे आर भी आपका लास्ट में रहे, बस करना कुछ नहीं है। जब आप इसको डायरेक्ट से Indirect स्पीच में चेंज करेंगे तो आप सबसे पहले आरबी को पहले उठा करके लाएंगे, उसके बाद पॉजिटिव सेंटेंस में यानी यूं कह लें कि Affirmative सेंटेंस में या Negative सेंटेंस में आप क्या काम करेंगे, दैट की यूज करना है, फिर आर एस को लास्ट में डाल देना। जब आप Present Perfect Continuous Tense के Negative सेंटेंस को डायरेक्ट स्पीच से Indirect स्पीच में जब आप चेंज करेंगे तो आप हैज नॉट बीन और have not been को आप हैड नॉट बीन में चेंज करेंगे। और जहां तक बात है B one plus I N G की, तो B one plus I N G को B one plus I N G में ही छोड़ देना, उसको चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। इससे भी हम कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं Negative। ये तो समझ चुके हैं कि Negative सेंटेंस में has not been, have not been को हैड नॉट बीन में चेंज करना है। और यहाँ पर करना है कि सबसे पहले आरबी जो लगाना है तो सबसे पहले आरबी यहाँ पर हम दी डॉक्टर सेड आरवी खत्म, आरवी के बाद दो नंबर में क्या करना है बेटा, ये दैट लिखेंगे। दैट लिखने के बाद यहाँ पर ये आई क्या ये first person, first person RV के सब्जेक्ट अनुसार, तो आरवी का सब्जेक्ट कौन है बेटा, ये दी डॉक्टर। तो यहाँ पर डॉक्टर कहने से स्त्री का भी बोध होता है, पुरुष का भी बोध होता है। तो आप यहाँ पर डॉक्टर के लिए ही लिख करके बनाएंगे तो भी सही, सी लिख करके बनाएंगे तो भी सही। पता ये नहीं चल रहा है कि महिला डॉक्टर की बात हो रही है या पुरुष डॉक्टर की बात हो रही है, तो आप यहाँ पर ही भी लिख सकते हैं, सी भी लिख करके बना सकते हैं। अब यहाँ पर मेरे सब्जेक्ट का काम खत्म, सब्जेक्ट के बाद हैव नॉट बीन को यहाँ पर हम हैड नॉट बीन में चेंज करेंगे। इसके बाद हम गोइंग का गोइंग लिखेंगे, और रही बात यहाँ पर गोइंग लिखने के बाद यहाँ पर हम देयर लिखेंगे। देयर लिखने के बाद फोर वन और वन लिखने के बाद ये क्या लिखेंगे हम, डे लिखेंगे। Negative का ये जो सेकंड क्वेश्चन है, my daughter said I have not been talking to him for a long time. जब आप इस क्वेश्चन को चेंज करेंगे तो सबसे पहले इसमें आप आरवी का यूज करेंगे माई। माई लिखने के बाद ये डॉटर सेड, आरवी खत्म के बाद दो नंबर में दाइट डालना है, तो आप यहाँ पर दाइट को डाल लीजिए। दाइट के डालने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझना यह है कि आई जो फर्स्ट पर्सन है, अब ये आई को हम माई के अनुसार चेंज करें या डॉटर के अनुसार चेंज करें, तो बेटा यहाँ पर माई रिलेशन बताने काम कर रहा है, तो यहाँ पर आई को माई के अनुसार चेंज करने की कोई जरूरत नहीं है। आप यहाँ पर आई को डॉटर के अनुसार चेंज करेंगे तो यहाँ पर आप डॉटर के लिए क्या लिखेंगे, ये सी लिखेंगे। अब यहाँ पर हैव नॉट बीन, अब यहाँ पर हैव नॉट बीन को मतलब जो यहाँ पर सी के साथ हैज नॉट बीन छुपा हुआ है, इसे हम हैड नॉट बीन में चेंज करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर ए, टॉकिंग का टॉकिंग लिखेंगे, टू हिम लिखेंगे। हिम लिखने के बाद फोर, फोर के बाद अ, अ लिखने के बाद लॉन्ग, और लॉन्ग लिखने के बाद आप यहाँ पर ये टाइम लिखेंगे। Negative का ये जो थर्ड क्वेश्चन है, your brother said those boys have not been going anywhere since March. Since March, जब आप इसको चेंज करेंगे तो सबसे पहले इसमें भी वही करना है कि आरवी लगाना है, तो आप यहाँ पर योर का योर लिखेंगे, ब्रदर का ब्रदर लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पर हम सेट का सेट लिखेंगे, आरवी खत्म, दो नंबर में दाइट डालना है तो आप यहाँ पर ये दाइट को डाल लीजिए। दाइट के डालने के बाद देखना यहाँ पर यह है कि अब ये आर एस जो लगाना है तो मेरा आर एस मतलब those boys से शुरू है और यहाँ पर those boys को आपको कोई छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि those boys क्या है, ये मेरा ये थर्ड पर्सन और थर्ड पर्सन कभी भी चेंज नहीं किया जाता है। और यहाँ पर जो हैव नॉट बीन है, आप यहाँ पर इसको हैड नॉट बीन में चेंज कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आप गोइंग का गोइंग लिखेंगे, एनीवेयर का एनीवेयर लिखेंगे और इसके बाद करना क्या है कि सीन्स का सीन्स लिखेंगे। सीन्स लिखने के बाद यहाँ पर यह मार्च लिखेंगे। फिर समझ लीजिए एक नंबर में आरवी लगाना है तो आपका आरवी योर से लेकर के सेट तक है, तो योर का योर, ब्रदर का ब्रदर, सेट का सेट लिख दिए। दो नंबर में दाइट डालना है तो यहाँ पर ये दाइट आ गया। इसके बाद करना क्या है कि बेटा ये आरएस का यूज करना है, तो आपका आरएस those से लेकर के यहाँ मार्च तक है, तो यहाँ पर हम दोज का दोज लिखेंगे, बॉयज का बॉयज लिखेंगे, चेंज इसमें नहीं करना क्योंकि थर्ड पर्सन है। और ये हम हैव नॉट बीन को हैड नॉट बीन में चेंज करेंगे, V one plus I N G को V one plus I N G में, एनी वेयर को एनी वेयर में चेंज करेंगे। और रही बात यहाँ पर सिंस मार्च की, तो आप यहाँ पर एक काम करेंगे कि सिंस मार्च का आप सिंस मार्च ही लिखेंगे। और ये जो नेगेटिव का क्वेश्चन नंबर फोर है, the teacher said I have not been teaching for ten days. जब आप इस क्वेश्चन को चेंज करेंगे तो सबसे पहले बस वही करना क्या है कि दी का दी लिखेंगे, टीचर के यहाँ पर हम टीचर लिखेंगे, सेट का सेट लिखेंगे, आरवी खत्म। दो नंबर में यहाँ पर करना क्या है कि दैट को डालना है, दैट आरवी खत्म, दो नंबर में दैट खत्म। थर्ड नंबर में करना क्या है कि आरएस का यूज करना है, तो आपका यहाँ पर आई क्या ये first person, first person RV का सब्जेक्ट अनुसार आरवी का सब्जेक्ट कौन है, द टीचर है। अब यहाँ पर इनके लिए क्या करेंगे, हम ही का प्रयोग करेंगे और यहाँ पर हम फिर हम हैड नॉट बीन को ले चलेंगे और इसके बाद हैड नॉट बीन का काम खत्म होने के बाद आप यहाँ पर टीचिंग लिखेंगे। टीचिंग के बाद फॉर लिखने के बाद आप यहाँ पर ये टेन लिखेंगे। टेन लिखने के बाद आप क्या काम करेंगे, यहाँ पर ये डेज लिखेंगे। तो यहाँ पर my mother लिखेंगे। My mother लिखने के बाद आप यहाँ पर सेट लिख लीजिए। आरबी खत्म होने के बाद दो नंबर में यहाँ पर दैट को डाल लीजिए और यहाँ पर करना है कि यहाँ के ये जो आई फर्स्ट पर्सन है ये आरबी का सब्जेक्ट अनुसार, तो आरबी का सब्जेक्ट मतलब माँ के लिए यानी मदर के लिए यहाँ पर आप सी लिखेंगे और सी के साथ जो यहाँ पर हैज नॉट बीन छुपा हुआ है वो हैड नॉट बीन में चला जाएगा। और ये हैड नॉट बीन का काम खत्म होने के बाद आप यहाँ पर टेकिंग लिखेंगे और टेकिंग लिखने के बाद आप यहाँ पर medicine M E D I C I यानी मेडिसिन लिखेंगे। मेडिसिन लिखने के बाद आप यहाँ पर सीन्स लिखेंगे और सीन्स लिखने के बाद भाई यहाँ पर आप ये मॉर्निंग लिखेंगे। अच्छा, ये तो आज के लिए इतना ही। इतना ही मेरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को लॉट्स ऑफ thanks.